ड्रीम, सपने क्यों जरूरी हैं जिंदगी में? कवी पाश की एक मारमिक कविता है कि मेहनत की लूट भी सबसे खतरनाग नहीं होती पुलिस की मार भी सबसे खतरनाग नहीं होती गदारी और लोब की बुठी भी सबसे खतरनाग नहीं होती इसके आगे वो जीवन की तमाम मुश्किलों को बताते हैं और ये कहते हैं कि ये सब भी उतने खतरनाक नहीं है तो फिर सबसे खतरनाक क्या है? सबसे खतरनाक है मुर्दा शान्ती से भर जाना, निकलना घर से काम पर और लोड़ कर फिर काम से घर को आना, सबसे खतरनाक है हमारे सपनों का मर जाना. सपनों का मर जाना, सपने इतने जरूरी क्यों है और वो क्या सपने है जिनके नव होने से जिन्दगी इतनी खतरनाक हो जाती है, इतनी मुश्किल हो जाती है, इतनी पीड़ादायक हो जाती है. सिगंड वर्ड वार के टाइम में कंसेंट्रिशन कैम्प में एक कैदी हुआ करते थे, विक्टर फ्रेंकिल्टर वैसे थोड़ा मनोबेग्यानिक थे और कुछ काम पहले आस्ट्रिया में करते थे, लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि हिटलर ज्यूस के बहुत खिलाब था, और जितना संभव था, जितने जीूस उसकी पकड़ में आ सकते थे, सब को लाके उसने कंसेंट्रिशन कैम्प में भर दिया था, कंसेंट्रिशन कैम्प आप कलपना कर सकते हैं, आप जिन्दगी में जितनी जादा मुश्किल की कलपना कर सकते हैं, कंसेंट्रिशन कैम्प उ जब वो वहाँ पहुँचे तो उनके साथियों के साथ एक कमांडर वहाँ खड़ा था, उसने इशारा किया कुछ लोगों को कि वो बाएं तरफ जाएं और कुछ दाएं तरफ जाएं, दाएं कौन जाएंगे? वो जो बीमार थे, जो मुश्किल में थे, जो शरीर से कमजोर थे, जो बूढ़े थे, जो बच्चे थे, शायद जो किसी काम के नहीं थे उनकी निजर में, वो गए एक तरफ और दूसरी तरफ गए विक्टर जैसे लोग, जो शरीर से स्वस्थ थे, ठीक थे, जवान थे, 10% लोग, अगर 100 लोग हैं, तो 90 लोग छाट दिया गये थे, और 10 लोग ये लोग अलग आए, विक्टर डटे डटे आए, उन्हें लगा कि जिन्दगी शायद बहुत खत्रे में है, लेकिन उनके साथी ने उन्हें बताया कि तुम परिशान भी न हो, क्योंकि वो जो लोग गए हैं यहां से, अभी वो जो चीमनी से दुआ निकल ला है, तो मैं वो वहां से निकलते दिखाई देंगे, विक्टर को छोटा सा साबुन दिया गया, उनके कपड़े उतार लिये गया, उनके शरीर पर जितने भी बाल थे, सब को सेव कर दिया गया, विक्टर नंगे सकते हैं, विक्टर ने कहा है कि दास्तोवस्की सही कहता था, कि आदमी कुछ भी बरदास्त कर सकता है, और ये दशा, ये दशा इतनी भ्यानक, कि जब कोई साथी मर जाता था, तो उसका शोक नहीं मनाते थे, बाकी कहती, लूट मचाते थे, किसी को उसका जूता चाहिए थ किसी को उसकी हैट चाहिए थी, किसी को उसका कोट चाहिए था, मानवता का इतना पतन, इतना अपमान, इतनी नेजदा, आप कल्पना कर सकते हैं, कैसे कोई जीए उसमें, विक्टर के कई साथियों ने एलेक्ट्रिक तार पकड़ के अपनी जान दे दी, जिनने बरदास्त नहीं हुआ, वो ऐसे ही अपनी जान दे देते थे, पर क्या, विक्टर के साथ क्या हुआ, विक्टर ने लिखा है कि एक दिन जब वो ट्रैक पर जा रहा है जहां वो काम करते थे, रेलवे ट्रैक पर, आप आपी सोच सकते हैं, इतना पढ़ा लिखा आदमी, अपने समय में एक अच्छा जीवन जीने वाला आदमी, आज ट्रैक पर काम कर रहा है, काम करना कोई बुरी चीज नहीं है, लेकिन एक कैदी के रूप में काम करना, विक्टर जब ट्रैक पर जा रहा है थे तो उनके दोस्त ने कहा, कि अगर ऐसी हालत में हमारी पत्नियां हमें देखें, तो क्या सोचेंगी, और यही बात विक्टर को एक बिजली की तरह लगी, उन्होंने आस्मान की तरफ सर उठा के देखा, तो उन्हें लगा कि आस्मान में उनकी पत्नी का चहरा दिखाई दे रहा है, कंसेंटरिशन कैम्प में उनके पत्नी, उनके पिता, उनके भाई, और कई सारे उनके रिष्टार थे, उन्हें नहीं पता था कि उनकी पत्नी जीवीत है कि नहीं, उनके पिता जीवीत है कि नहीं, लेकिन उस आकाश में पत्नी का चहरा देखकर उन्हें लगा, ओ, जो लोग प्रेम की कविताय लिखते हैं, वो क्यों लिखते हैं, और उसका जैसे उन्हें कुछ बता ही नहीं चलना है और बस Viktor को लगा ओह। अगर यहां से बचके निकलना है और जीना है तो निराशा से बाहर निकलना होगा कुछ तो करना होगा Viktor लिखते हैं कि उसके पाद से मैंने यह कलपना करनी शुरू कर दी कि जब मैं बाहर निकलूंगा तो अपनी पत्नी से कैसे मिलूंगा, कहां गूमने जाऊंगा, कैसे हम लोग टेबूल पर बैट के खाएंगे और उसके बाद के सुख में जीवन की कल्पना वो लगादार करते रहे उन्होंने अपने जीवन के दुख से अपने को बाहर निकलने की कोशिस की वोई सोचने लगे कि जब मैं बाहर निकलूंगा तो क्या करूंगा उन्हें लगा कि मुझे यहां के लोगों का बहुत गहराई से अध्यान करना चाहिए जब इसके बाद मैं बाहर निकलूँगा तो मैं पूरी दुनिया में ये बताते हुए घूमूँगा कि कंसेंट्रिशन कैम्प में इतनी बुरी हलक में इतनी मुश्किल में इतने तनाओं में इतने संघर्ष में आखिर जीए कोई आदमी तो कैसे जीए विक्टर बताते हैं कि एक आदमी उनके पास आया और उसने कहा कि मैंने सपना देखा है और सपने में एक आदमी मुझसे कह रहा था कि मैं सब कुछ कर सकता हूँ तुम जो चाहो बताओ जो पूछना चाहो वो पूछो तो उस विक्ट ने पूछा कि हम आजाद कब होंगे उस विक्ट ने कहा कि इकतिस मार्च को तुम सब आजाद जाओ वो विक्टी बहुत खुछ था विक्टर कहते हैं कि उसका चेहरा चमक रहा था उसके आखों में रोशनी थी मार्च में इकतिस मार्च में उसके अंदर ताकत थी, जी जी विशा थी, लेकिन जैसे जैसे 31 मार्च करीब आने लगा, पता चला कि युद्ध तो और ज्यादा बढ़ गया है, किसी भी सूरत में युद्ध का अंत नहीं होने वाला है, और वो विक्त 28 मार्च को विमार पड़ा, 29 को उसने सुद्बुद हो दिया, 31 मार्च तक उसने दुनिया को छोड़ दिया, क्यों ऐसा हुआ, विक्तर कहते हैं, उसके सपने तूट गए, वो जो सपना था कि 31 मार्च को हम निकल जाएंगे बाहर, उसे लगने लगा था कि अब ऐसा संभव नहीं है, विक्तर बताते हैं कि उनके साथ ही कैदिय में जो सोचते थे कि 25 दिसंबर के बाद, क्रिस्मस के बाद हम सभी आ जात जाएंगे, उन्हें लगता था कि क्रिस्मस में तो युद्ध बंधी हो जाएगा ना, सभी क्रिशन देशी तो लग रहे हैं, तो शायद वहां तक पहुंचते पहुंचते चीजे ठीक हो जाएं, और वो सभी उत्साह में लगे हुए थे, पर जैसे जैसे क्रिस्मस नजदीक आता गया, उनकी हताशा बढ़ती गई, और क्रिस्मस के बाद बहुत सारे उनके दोस्त इस दुनिया को छोड़ गया, क्यों? क्योंकि किसी के पास जीने का मकसद नहीं बजाता, उनकी उमीद, उनका होसला, उनके सपने तूट गए थे, तभी विक्टर ने सीखा कि इस बुरे वक्त में भी जिन्दगी को एक मायने देना बहुत जरूरी है, आपके पास कुछ सपने होने चाहिए, आपके पास कोई विश्वास होना चाहिए, आपके पास कोई भविश्य का ड्रीम होन यानि जीवन जीने का कोई मकसद है, अगर आप पूछें कि हम जीवन क्यों जी रहे हैं, क्यों, और उसका उत्तर आपके पास है, तो वो व्यक्ति किसी भी तरह ये जीवन जी लेता है, विक्टर ने कहा शायद नीट सेश सही था, एक मकसद देना बहुत जरूरी था, और मैं लगातार, जब उन चीजों का अध्यन करता रहूंगा, वो पुस्तत लिखूंगा, वो किताब लिखूंगा, जसमें इस सब दुर्दशाओं की, सब पीडाओं की, सब आशाहींता के संघर्श की कहानी होगी, और हम उससे कैसे बाहर निकले, इसका एक उपाई भी होग इन तमाम दुर्दशाओं के बाद भी विक्टर बाहर निकले, पर ये दुर्भागे था, कि ना उनकी पत्नी जीवी थी, ना उनके पिता, ना उनके भाई तनहा जीवन में विक्टर ने अपने उनी सिक्षाओं को याद किया, जो वो अपने दोस्तों के साथ कंसेंट्रिशन केम बे उन्होंने सीखा था और उन्हें लगतार पूरी जिंदगी इस बात की कोशिस की लोगों को समझाने की, कि जब बहुत मुश्किल हो, जब अंधिरा घना हो, जब कोई आशा न दिखाई दे रहो, जब सारी मुश्किलें सर पा रहा पड़ी हो, जब सारी उमीदें तूट जाये, तो भी हमें एक सपने को पालना चाहिए, हमें अपने जीवन को एक उदेश देना चाहिए, हमें अपने जीवन में उस बुरी अवस्ता में भी एक मेनी ढूटने चाहिए, क्योंकि उनके दोस्तों में जिन्होंने भी भविश की संभावनाओं की तलाश की थी, वो जीवित थे, और वो जो वो निराश हो गए थे, उन्होंने बहुत जल्दी ही इस दुनिया को अलबिदा कह दिया, मार्टिन लुथर किंग का एक बहुत सुन्दर भाषन है, I have a dream, जिसमें वो कहते हैं कि मेरे पास एक सपना है कि कैसे भविश में काले और गोरे, एक समान रूप से, एक समान नागरी बच्चे पढ़ते हैं, कैसे हम मानोता कि उस अवस्था तक पहुचेंगे, जब मनुश्य मनुश्य में भेद नहीं रहेगा, पर ये dream कैसे पैदा हुआ उनके अंदर, इसकी भी एक बड़ी छोटी सी रोज़क कहानी है, कहानी ये है कि एक black lady थी, रोजा पार्क, वो एक द पार्कर दिया, और इसकी वज़ा से उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और उने जेड में बंद कर दिया गया, मार्टीन को ये बहुत जवर्जज्जत तरीके से महसूस हुआ कि ये सही नहीं है, और उन्हें लगा कि उन्हें जीवन का एक मक्सद मिल गया है, यही वक्ट है जब हम अपने जीवन को एक अर्थ दे सकते हैं उन्होंने बहुत बड़ा अंदोलन खड़ा किया सारे ब्लैक से कहा कि कोई भी आदमी बस में चड़ेगा ही नहीं हम पूरी तरह बसों का बहिज़कार करेंगे और मैं नहीं जानता या पूरी दावे से नहीं कह सकता कि उनका सपना कितना साकार हुगा लेकिन ये बास सच है कि मार्टीन लूथर अपने समुदाय के लिए, अपने समाज के लिए और दुनिया के लिए भी एक टिंग तो बनी गया थे तो ये खुआप देखना, ये सपने देखना, ये क्या करता क्या है ये आपके अंदर जी जी विशा पैदा करता है आपके जीवन को एक अर्थ देता है आपको जीने के लिए वाई प्रदान करता है कि मैं क्यों जीन दा रहा हूं, मैं क्यों जीऊं आपको एक मकसद देता है तो क्या इसके पीछे कोई वज्ञानी कारण भी है? निश्यत्रूट से मनों वज्ञानी के बताते हैं कि जब किसी आदमी में विश्वास पैदा होता है जब कोई आशा बनती है जब कोई मकसद उसके सामने होता है जब वो भविस के सुनारे सपने देखता है तो उस तमाम तनाव के छड़ों में तमाम मुश्किल समय में भी उसके ब्रेन में कार्टिसोल का लेबल कम होता है जो बैड हार्मोन है वो कम होते हैं यही तो शरीर के अंगों को खराब करते हैं और सेराटेनिन का लेबल बढ़ता है जैसे निश्चित रूप से आदमी के अंदर एक उत्सा एक उमंग पैदा होता है तो साइंस भी इस बात का सपोर्ट करता है कि जूट ही सही आप कहेंगे कि जूटने सपने क्यों देखें लेकिन यह जूट नहीं है यह जीवन के एक मस्तूल की तरह है जीवन को एक दिशा देने की तरह है यह जीवन को जैसे कुतुबंबा होता है आप समुदर में जाते हैं तो आपको दिशा दिखाने वाला एक अंदर होता है यही जो आशा है, जो विश्वास है, जो सपने है वो आपकी जीवन को इतिशा देते हैं इसलिए जूटे नहीं है मुश्किल चाहे जितने भी हो राइट ब्रदर ने आकास में उड़ने का सपना देखा आज आप जहाज देख रहे हैं हमारे पूरवजों ने आजादी के लिए सपने देखे आज हम आजाद है निकला टेसला ने पूरी दुनिया को रौशन करने का सपना देखा और इसी करिन की कोचकी आज दुनिया चब्मग हो रही है सपने, सपने, सपने सपने ही तो हैं जो आपके वजूत को एक वैलू देते हैं कभी भी सुन्दर भविश के सपने देखता है तो आईए हम भी सुन्दर भविश के सपने देखें इन काली सदियों के सर से जब रात का आचल धलकेगा जब दुख के बादल पिखलेंगे जब सुक का सागर चलकेगा जब अंबर जूम के नाचेगा जब धरती नगमे गाएगी वो सुबह कभी तो आएगी